कई दिग्गज नेताओं के साथ उप मुख्यमंत्री अरुण साव, प्रभारी मंत्री श्याम बिहारी जायसवाल करेंगे शिरकत। जिला गौरेला पेंड्रा मरवाही में भारतीय जनता पार्टी के नवनिर्मित जिला कार्यालय के लोकार्पण में प्रदेश स्तर के कई दिग्गज नेताओं के साथ साथ उप मुख्यमंत्री छत्तीसगढ़ शासन अरुण साव एवं गौरेला पेंड्रा मरवाही के प्रभारी मंत्री श्याम बिहारी जायसवाल के आने भारतीय जनता पार्टी के जिला कार्यालय का लोकार्पण कल गौरेला पतेरा टोला वार्ड क्रमांक एक में होना है। इसके लिए जिला गौरेला पेंड्रा मरवाही में भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश स्तर के कई नेता उद्घाटन एवं लोकार्पण कार्यक्रम में शामिल होंगे, जिसमें मुख्य रूप से भाजपा प्रदेश अध्यक्ष किरण सिंहदेव, भाजपा प्रदेश संगठन महामंत्री पवन कुमार साय, उप मुख्यमंत्री छत्तीसगढ़ शासन अरुण साव, गौरेला पेंड्रा मरवाही के प्रभारी मंत्री श्याम बिहारी जायसवाल, बिल्हा विधायक धर्मलाल कौशिक, बिलासपुर विधायक अमर अग्रवाल, भाजपा प्रदेश उपाध्यक्ष भूपेंद्र सवन्नी, भाजपा प्रदेश कोषाध्यक्ष नंदन जैन, मरवाही विधायक प्रणव मरपच्ची, संगठन संभागीय प्रभारी अनुराग सिंह देव एवं संगठन जिला प्रभारी जयप्रकाश शर्मा की उपस्थिति कार्यक्रम संपन्न होगा।
सरकार हो, राज्य की सरकार हो, अच्छी स्वास्थ्य सुविधा उपलब्ध कराने के लिए हमारी सरकार संकल्पित है।
गौरेला पेंड्रा मरवाही उप मुख्यमंत्री श्री अरुण साव और जिले के प्रभारी मंत्री श्री श्याम बिहारी जायसवाल सहित अनेक जनप्रतिनिधियों ने आज जिला प्रवास के दौरान स्कूली बच्चों के साथ पौष्टिक और स्वादिष्ट न्योता भोज किया। प्रधानमंत्री पोषण शक्ति योजना के तहत स्वामी आत्मानंद उत्कृष्ट अंग्रेजी माध्यम विद्यालय पेंड्रा में सामूहिक रूप से न्योता भोज का आयोजन किया गया। उप मुख्यमंत्री, प्रभारी मंत्री एवं विधायकों ने बच्चों को खीर, पूड़ी, पुलाव, पापड़, सलाद, चटनी एवं केला परोसे। उन्होंने नन्हे बच्चों को अपने हाथों से खाना खिलाया और उनके साथ पंक्ति में बैठकर भोजन किए। उप मुख्यमंत्री श्री साव ने बड़े आत्मीयता और सहजता से बच्चों से बात की। अपने संबोधन में कहा कि प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने पूरे देश में न्योता भोज अभियान चलाया है। यह प्रेरणा देने वाली योजना है। इससे सामूहिक रूप से भोजन करने का अवसर मिल रहा है। साथ ही पौष्टिक एवं स्वादिष्ट एवं गर्म भोजन मिलने से बच्चे मानसिक एवं शारीरिक रूप से पुष्ट होंगे। उन्होंने कहा कि मुख्यमंत्री श्री विष्णुदेव साय ने इस योजना के तहत आमजनों और संगठनों से विशेष मौके जैसे राष्ट्रीय पर्व, त्योहार, जन्मदिन अथवा विवाह वर्षगांठ के मौके पर स्कूली बच्चों को भोजन कराने की अपील की है। मुख्यमंत्री की अपील पर पूरे प्रदेश के स्कूलों में यह अभियान चल रहा है। कलेक्टर श्रीमती लीना कमलेश मंडावी के मार्गदर्शन में जिला प्रशासन द्वारा आयोजित न्योता भोज में प्रदेश अध्यक्ष श्री किरण देव सिंह, बिल्हा विधायक श्री धर्मलाल कौशिक एवं मरवाही विधायक श्री प्रणव कुमार मरपच्ची, जिला अध्यक्ष श्री कन्हैया राठौर, जिला महामंत्री राकेश चतुर्वेदी एवं लालजी यादव, वन मंडलाधिकारी शशि कुमार, अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक मनीषा ठाकुर रावटे, परियोजना निदेशक डीआरडीए के पी तेंदुलकर, एसडीएम पेंड्रारोड अमित बेक, जिला शिक्षा अधिकारी जेके शास्त्री सहित अनेक जनप्रतिनिधियों एवं गणमान्य नागरिकों ने बच्चों के साथ न्योता भोज किया और उन्हें आशीष दिया।
जांजगीर चांपा पुलिस ने राज्य एवं दीगर राज्यों से 102 नग गुम मोबाइल किया बरामद, कीमती करीबन अठारह लाख पचास हजार रुपये। पुलिस अधीक्षक श्री विवेक शुक्ला भापुसे द्वारा पुलिस लाइन जांजगीर में मोबाइल धारक मालिक को किया गया वितरण। मोबाइल पाकर आम नागरिकों के चेहरे में आई मुस्कुराहट। मोबाइल धारक द्वारा अपनी एंड्रॉयड फोन के गुम होने की सूचना थानों में दिया गया था, जिसका पता तलाश व खोजबीन साइबर सेल जांजगीर द्वारा किया जा रहा था। सीआईओ पोर्टल जो गुम मोबाइल की जानकारी हेतु भारत सरकार द्वारा लॉन्च किया गया है, के माध्यम से कुल 102 मोबाइल बरामद कर मोबाइल स्वामी को सुपुर्द किया गया। अभियान के तहत जांजगीर चांपा जिले के अलावा बिलासपुर, कोरबा, रायगढ़, रायपुर, दुर्ग, सक्ती एवं अन्य स्थानों से गुम मोबाइलों को किया गया बरामद। मोबाइल धारकों को अपने मोबाइल फोन मिलने की कोई उम्मीद नहीं थी, लेकिन पुलिस द्वारा साइबर सेल की तकनीकी सहायता से बरामद कर मोबाइल धारक को वापस किया गया। पुलिस अधीक्षक महोदय द्वारा अपील है कि अपने मोबाइल को संभाल कर रखे, यदि गुम या चोरी होती है तो तत्काल दस्तावेज के साथ थाना जाकर सूचना देवे। ज्यादातर मोबाइल हाट बाजार, मेला, मंडी में गुम होते हैं, ऐसे जगहों पर अपने मोबाइल का उपयोग ध्यान से करने हेतु सुझाव दिया गया। यदि किसी व्यक्ति को रास्ते में कोई मोबाइल गिरा हुआ मिले तो उसे तत्काल नज़दीकी थाने में जमा करे और अच्छे नागरिक होने का परिचय देने हेतु सुझाव दिया गया। खबर का हुआ असर। सबाग के कोरवा कन्या आश्रम में वर्षों से पड़ा था मलबा, छात्राओं को हो रही थी परेशानी, पंचायत द्वारा किया गया पहल। बलरामपुर जिले के कुसमी जनपद पंचायत के ग्राम पंचायत सबाग में पहाड़ी कोरवा कन्या आश्रम के बारे स्थानीय लोगों से मिली थी जानकारी। करीब दो वर्षों से पुराने भवन का मलबा पड़ा था। आपको बता दें कि इस आश्रम का पुराना भवन जर्जर हो चुका था, जिसको ग्राम पंचायत सबाग के सरपंच बटा सचिव के द्वारा भवन की स्थिति को देखते हुए पुराना जर्जर बालक आश्रम को तोड़वा दिए थे, लेकिन मलबा को यथावत छोड़ दिया गया था, जो उसी स्थिति में दो वर्षों से पड़ा हुआ था, जिससे बच्चों के साथ अप्रिय घटना की आशंका बनी रहती थी, क्योंकि कन्या आश्रम का मेन गेट के पास मलबा पड़ा हुआ था। पुराने भवन में जो लोहे का सरिया लगा हुआ था वह तोड़ने से भवन में जो सरिया डाला गया था वह ऐसे ही पड़ा हुआ था, जिसमें जंग लग चुका था और नुकीले भी हो गए थे। सांप बिच्छू का डर बना रहता था। जहां प्राथमिक शाला स्कूल के छोटे छोटे बच्चियां खेलते रहते थे, ये कभी भी बच्चे हादसे का शिकार हो सकते थे। जब हमारे रिपोर्टर ग्राउंड जीरो में जाकर इसकी प्रमुखता से जानकारी हॉस्टल प्रबंधन से लिए थे तो बोला गया था कई बार ग्राम पंचायत और वरिष्ठ अधिकारियों एवं जनप्रतिनिधियों को भी जानकारी दी जा चुकी है, लेकिन सरपंच सचिव या कोई अधिकारी जनप्रतिनिधि इस ओर संज्ञान में नहीं ले रहे थे। जब हमारे चैनल में प्रमुखता से खबर दिखाया गया तब पंचायत के सरपंच एवं सचिव आए हरकत में और तत्काल उस मलबा को जेसीबी, बुलडोजर लगाकर मलबा साफ करने और बच्चियों को खतरे से निजात मिला।
केंद्र सरकार के आयुष्मान योजना के इंसेंटिव की राशि में बीएमओ के द्वारा बड़ा गोलमाल करने का मामला सामने आया है। दरअसल सरगुजा जिले के सीतापुर विकासखंड के चिकित्सकों ने बीएमओ पर आरोप लगाया है कि आयुष्मान भारत योजना के तहत शासकीय अस्पतालों के चिकित्सक के द्वारा जिन मरीजों का उपचार किया जाता है, उसके बदले उन्हें कुछ राशि इंसेंटिव के रूप में प्रदान की जाती है, लेकिन बीएमओ के द्वारा उक्त इंसेंटिव की राशि में गड़बड़ी करते हुए उन्हें मिलने वाली राशि में बड़ी कटौती करते हुए लगभग चार लाख तीस हजार की राशि जो सत्र 2021-22 का था अपने खाते में ट्रांसफर कर लिया। मामले की शिकायत चिकित्सकों के द्वारा तत्कालीन सीएमएचओ से भी की गई थी, पर उन्होंने भी मामला ठंडे बस्ते में डाल दिया। अब चिकित्सक एकजुट होकर बीएमओ पर कार्यवाही के साथ ही बची इंसेंटिव दिलाने की मांग कर रहे हैं। हम बता दें, ऐसा मामला यह पहला नहीं है। लगातार सरगुजा जिले में सभी विकासखंड चिकित्सा अधिकारियों का इस प्रकार से आयुष्मान भारत योजना के तहत मिलने वाले प्रोत्साहन राशि में गड़बड़ी की शिकायत मिल रही है, जो कि जांच का विषय है और इस पर गहन जांच होनी चाहिए।
अभी इसकी सूचना आप लोगों के द्वारा ही मुझे दी गई है। वहाँ के एक डॉक्टर की बाइट देखा मैंने, उनकी कुछ शिकायतें थी। ये घटना 21 और 22 की है और मेरे संज्ञान में अभी आया है। तो इस सिलसिले में मैं एक जांच समिति गठित कर रहा हूँ और जो भी नियम सम्मत होगा, जिस ढंग से पैसा दिया जाता है उस ढंग से कार्रवाई होगी और निष्पक्ष कार्रवाई होगी।
सर एक बी एम सर एक बी एम ओ के द्वारा अपने अकाउंट में इस तरह से एक अच्छे खासे अमाउंट को अपने में आहरण करवा लेना, ये किस तरह से मानते हैं सर?
चूँकि ये बात अब भी जस्ट आप लोगों के द्वारा ही मुझे दी गई है, तो मैं इस बारे में बीएमओ का भी पक्ष लूँगा। अगर इस टाइप का है, अगर गलत है तो गलत है।
तो इसमें किस तरह की आगे कार्रवाई देखने को मिलेगी सर?
हम एक जांच समिति की गठित कर जांच समिति गठित करेंगे, उनके द्वारा जो भी उनकी अनुशंसा आएगी उस आधार।
पखांजूर क्षेत्र का मशहूर बरदा आश्रम, जिसमें हर साल इंग्लैंड से श्रद्धालु आते हैं, जिस वजह से इस आश्रम में लगने वाले मेले को अंग्रेजों का मेला के नाम से भी जाना जाता है, जहां हजारों की संख्या में लोग आते हैं, पर इस जगह पर बिजली की समस्या की वजह से लोगों को परेशानियों का सामना करना पड़ता है। स्थानीय लोगों का कहना है कि यहाँ मेले में हजारों की संख्या में श्रद्धालु आते हैं। बिजली की समस्या से पीने का पानी, भंडारे में बनने वाला भोजन बनाने बहुत समस्या होती है, वहीं विदेशी भक्तों को रहने में भी परेशानी होती है। आश्रम के स्वामी का कहना है कि बिजली की समस्या को लेकर कई बार आवेदन दिया गया पर किसी प्रकार का मदद नहीं मिला। अब मांग करते हैं कि बिजली की समस्या का समाधान जल्द किया जाए।
हमारे यहाँ करीब सत्ताईस अट्ठाईस साल से आश्रम यहाँ पे स्थित है। 1994 से यहाँ शुरुआत है। अपना परम गुरुदेव जय श्री एक श्री बिंदुवारी कृष्ण महाराज के द्वारा यहाँ पे स्थापित किया गया था। जब से धीरे धीरे हमें अपने आश्रम में बहुत दूर दूरस्थ से भक्तगण आते हैं, वार्षिक उत्सव किया जाता है। इसके कारण हमें बिजली की अति आवश्यकता है। बिजली की कमी के कारण हमें बहुत सारे परेशानी को उठाना पड़ता है, क्योंकि यहाँ पे जो भक्त लोग आते हैं उसमें पानी की जरूरत है, रहने के लिए लाइट की जरूरत है, तो काफी परेशानी उठानी पड़ता है हमें। इसलिए हम चाह रहे हैं कि अगर।
या बीच बीच में हम लोग हर गांव में जाके मेडिकल कैंप लगाते हैं, वहाँ फ्री निःशुल्क चिकित्सा हम लोग करवाते हैं। बिजली तो यहाँ पे है, लेकिन बिजली रहने के बाद भी बिजली का जो उपयोगिता है वो हम लोग ले नहीं पा रहे हैं, क्योंकि लो वोल्टेज है, वोल्टेज एकदम कम है, वोल्टेज कम है। ये आश्रम के लिए सेपरेट कोई ट्रांसफार्मर नहीं है। कई बार यहाँ पे अ, हमारे जो चुने हुए अ, विधायक जी या सांसद जी बहुत बार यहाँ आए, बहुत बार हम लोग मौखिक उन लोगों से आवेदन किया, लेकिन उन लोग हर बार बोला है कि हम लोग कुछ ना कुछ व्यवस्था जरूर करेंगे, इस साल कर देंगे, नेक्स्ट ईयर कर देंगे। तो अभी तक ऐसा हुआ नहीं। लेकिन अंत में इस साल हम लोग थोड़ा अ, अलग से स्टेप लिए और पखांजूर में जाके आवेदन भी दिए हैं ताकि जल्द से जल्द यहाँ एक ट्रांसफार्मर का व्यवस्था किया जाए।
तखतपुर थाना क्षेत्र के बेलसरी निवासी 22 वर्षीय योगेश खांडेकर की संदिग्ध हालात में लटकी मिली लाश को उसके परिजनों इसे हत्या की आशंका जाहिर कर फिर से पोस्टमार्टम कर हत्या का मामला दर्ज करने की मांग कर रहे हैं। मृतक के पिता ने कहा, जब तक हत्या का मामला दर्ज नहीं किया जाएगा तब तक वे अपने बच्चे का अंतिम संस्कार नहीं करेंगे। दरअसल मृतक योगेश की लाश उसी के शर्ट से सिरनुमा पाइप में लटकती हुई मिली। बताया जा रहा है कि योगेश कल अपने दोस्त के साथ निकला था, उसके बाद से युवक गायब था। तखतपुर के जोरापारा के पास कल सुबह जब लोगों ने लटके हुए लाश को देखा तब आसपास के क्षेत्र में हड़कंप मच गया। लोगों की सूचना पर पुलिस और परिजन मौके पर पहुंचे। लाश को देखते ही परिजनों ने योगेश की लटकती हुई लाश को हत्या कर लटकाए जाने की आशंका जाहिर कर सिम्स में पोस्टमार्टम कराने की मांग की। आज योगेश की लाश का सिम्स में पोस्टमार्टम कराया जा रहा है। बड़ी संख्या में योगेश के परिजन और ग्रामीण सिम्स मर्चुरी पहुंचे। सिम्स मर्चुरी के बाद सैकड़ों की संख्या में एसपी ऑफिस का किया घेराव।
अभी एक वहाँ पीएम हुआ था, उसमें ये बताया गया है कि लटक के दब, गला दबने से मौत हुआ है। उसका पोजीशन देख के, फोटो देख के कोई भी बोल सकता है कि इसको मार के लटकाया गया है।
प्रथम दृष्टया हत्या का लग रहा है वो, और इसको आत्महत्या करने का कोशिश कर रहे हैं, ऐसा नहीं होना चाहिए। वो लटकाया गया है, कोई भी हालत में नहीं मर सकता। मेरे को जब तक न्याय नहीं मिलेगा तब तक पीएम के बाद भी मैं डेड बॉडी को दफन नहीं करूँगा। मेरे को जब तक न्याय नहीं मिलेगा तब तक दफन नहीं करूँगा। मैं संघर्ष करते ही रहूँगा और मेरे को न्याय चाहिए ही कोई भी हालत में। और विधायक प्रतिनिधि जो है कल मेरे थाना बुला रहे थे, दिन रिपोर्ट लेने के लिए थाना में दिन भर मैं नहीं रहा वहाँ, तो मेरे पास आया नहीं। और जब मैं घर आ गया तो रात को मेरे थाना बुला रहे थे कि आप आओ बात कर लेते हैं ऐसा करके। मेरे घर में दुख पड़ा है सर, क्या बात करेंगे, मेरे घर नहीं आ सकते क्या वो? और वो लड़का जिसके साथ में गया था उसको बताए हैं, उसका नाम नरेंद्र ठाकुर, वो जो उसको अरेस्ट किए थे उसको क्यों छोड़ दिया गया है सुन रहा हूँ मैं।
और हाथ में मोटरसाइकिल और आत्महत्या किया रहता तो मोबाइल उसके जेब में रहता।
तो और मोटर्स और उसका मोबाइल आत्महत्या किया रहा था, उसका मोबाइल कहाँ जाता? मोबाइल भी उसका गायब है, उसका पंछा दूर में पड़ा है, जिस गाड़ी में वो गया था वो गाड़ी दूर में पड़ा है, उसके डेड बॉडी में चैन मिला था, अब वो चैन पहनता नहीं है, किसका चैन है वो?
और, और डेड बॉडी में।
ये सब कोई तरीका से हो ही नहीं रहा है काम। और फिर वो दोबारा एक तो फर्स्ट ये है।
महतारी वंदन योजना के आंकड़े को लेकर पीसीसी चीफ दीपक बैज का बयान भारतीय जनता पार्टी का झूठा आंकड़ा है। लगभग 25 लाख फॉर्म ही स्वीकृत हुई है, 50 लाख से अधिक फॉर्म इन्होंने रिजेक्ट कर दिया है। सरकार सच्चाई छुपाना चाह रही है। माता बहनों के साथ इन्होंने धोखा दिया है। चुनाव के समय हर विवाहित महिलाओं को बारह हजार देने का वादा किया था, सत्ता में आने के बाद क्राइटेरिया बांट दिया। छत्तीसगढ़ के माता बहनों को जितना लाभ मिलना चाहिए नहीं मिला। छत्तीसगढ़ की माता बहनों को ठगने का काम किया। जिस तरीके से आंकड़े जारी हुई है यह फर्जी आंकड़े हैं।
देखिए, मैंने तो शुरू से, हम शुरू से कहते आ रहे हैं कि भारतीय जनता पार्टी उनके सांसदों के ऊपर भरोसा नहीं कर रही है। पिछले समय पूरी टिकट चेंज की, इस समय भी पूरी टिकट चेंज करेगी। उनको पता है छत्तीसगढ़ में और पूरे देश में बुरी तरह से भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ में माहौल है, इसलिए एंटी इनकम्बेंसी को डैमेज कंट्रोल करने के लिए इस तरह के हथकंडे अपना रही है। हो सके बृजमोहन अग्रवाल जी और अमर अग्रवाल के मार्गदर्शक मंडल में ना डाल दे, ये भी कारण हो सकता है।
ठीक है, ठीक है।
Thank you.
Dantewada में कई समय पहले बने शासकीय स्विमिंग पूल को अब नगर पालिका के हवाले कर स्कूली बच्चों और आम जन के लिए न्यूनतम शुल्क के साथ खोल दिया गया है। विधायक चैतराम अटामी ने स्विमिंग पूल का उद्घाटन किया, जहां बच्चों ने अपनी तैराकी का प्रदर्शन किया। विश्व में स्विमिंग एक प्रसिद्ध खेल है और बस्तर के नक्सलगढ़ के ग्रामीण बच्चों ने हर खेल में अपना परचम लहराया है और अब तैराकी के लिए उन्हें सही प्रशिक्षण देने के लिए ये कदम उठाया गया है।
सब मेंटेनेंस के कमी के कारण थोड़ा सा अस्त व्यस्त हो गया था। इसको हमने रेनोवेशन करवाने के पश्चात इस साल 2024-25 नया सत्र का शुरुआत किया गया विधायक महोदय के द्वारा, जिसमें स्कूली बच्चे हों या तैराकी से संबंधित जो खिलाड़ी हैं उनको यहाँ पर सुविधा देना था ताकि तैराकी के क्षेत्र में बच्चे आगे बढ़ सकें। साथ ही तैराकी एक स्वास्थ्य के लिए बहुत ही अच्छा एक्सरसाइज होता है, तो यहाँ शहर के समस्त नागरिकगण, चाहे महिलाएं हों या पुरुष हों, सभी आकर अपने अपने नियमित समय पे अलग अलग टाइमिंग में भाग लेकर अपना स्वास्थ्य के प्रति जागरूकता दिखा के अपना स्वास्थ्य ठीक कर सकते हैं।
दंतेवाड़ा में भाजपा विधायक चैतराम अटामी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर विकसित भारत संकल्प पत्र के बारे में बताया, जिसके तहत देश भर से एक करोड़ लोगों से सुझाव लेने हैं, जिसको लेकर भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता 8 और 10 मार्च को घर घर तक पहुंचेंगे, जिसमें लोगों से सुझाव और लाभार्थियों से संपर्क किया जाएगा। डिजिटल माध्यम से भी आप लोग अपना सुझाव दे सकते हैं, जैसे नमो ऐप या नौ शून्य नौ शून्य नौ शून्य दो शून्य दो चार पर मिस कॉल कर सकते हैं।
पत्र का एक शुरुआत किया गया है। इसका शुरुआत 26 फरवरी को इस अभियान का शुरुआत किया गया है। इस अभियान के माध्यम से एक हम लोगों से एक सुझाव लिया जाना है और इस सुझाव का टारगेट है, लक्ष्य है एक करोड़ लोगों से सुझाव लिया जाना है, जिसको लेकर सभी जिला में आज प्रेस वार्ता का कार्यक्रम रखा गया है। और प्रथम चरण में विकसित भारत संकल्प पत्र सुझाव शुभारंभ 26 जनवरी को हुआ। तत्पश्चात 27 और 28 फरवरी को प्रदेश स्तर पर इस कार्यक्रम को किया गया है और यही कार्यक्रम अभी जिला स्तर पर।